Hello friends, GATE computer science previous year paper solve करने की सीरीज में फ्रेंड्स हम आज करेंगे 2015 का पेपर सेट जो कि है सेट टू। ठीक है, 2015 का फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, सेट टू का पेपर सॉल्व करेंगे और इस सेट टू में जो जो भी फ्रेंड्स c programming से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आए थे उनको हम डिस्कस करेंगे। Okay, so friends C programming based question मैं आपके सामने रख रहा हूँ। Consider the following function written in the C programming language. The output of the uh, above function on the input. Input क्या पास किया है फ्रेंड्स, ए, ठीक है, यहाँ पर क्या पास किया है, ए बी सी डी, और फ्रेंड्स इसके बाद में एक स्पेस है, ठीक है, स्पेस के बाद में ई एफ जी और एच, ये जो है हमने यहाँ पर इनपुट पास किया है। ठीक है, ए बी सी डी, उसके बाद में space, then E F G H, ठीक है, ये इनपुट हमने पास किया है और आउटपुट बताना है हमें जब हम ये इनपुट पास करेंगे। ठीक है, सो फ्रेंड्स फू नाम का एक फंक्शन है जिसके अंदर एक कैरेक्टर एरे है जिसको ये हमने स्ट्रिंग जो पास करी है, ठीक है, this one is a a character, ठीक है, ये हमने स्पेस के लिए भी यहाँ पे जगह छोड़ दी है, ठीक है, और आप देख सकते हैं इफ कंडीशन यहाँ पे अप्लाई की है फ्रेंड्स कि particular character A, particular character A asterisk A लगा दिया तो मतलब उस एड्रेस से पड़ी हुई वैल्यू, तो उस एड्रेस से पड़ी वैल्यू क्या है, ए एंड, ठीक है, asterisk of A that is A not equal to the a space. Okay, तो ये तो कंडीशन ट्रू है, ये भी कंडीशन ट्रू है। जब कंडीशन ट्रू है तो हमें क्या करना है, इसको फू को अगेन नेक्स्ट एड्रेस से कॉल करना है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर क्या किया, ये फू था, हमने बेस एड्रेस पास किया, लेट से यहाँ पे मैंने हंड्रेड पास किया है, ठीक है, देन hundred and one, two, three, four, five, six, seven और एट। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, हमने पहले सबसे पहले क्या पास किया, बेस एड्रेस जो कि क्या है, लेट से हंड्रेड। उसके बाद में फिर से जो है हमें क्या पास करना है, next address that is foo one zero one. Okay, और नेक्स्ट एड्रेस पे आप देख सकते हैं फिर से यहाँ पे इफ कंडीशन अप्लाई होगी। फिर से जब इफ कंडीशन अप्लाई होगी फ्रेंड्स तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है कि स्पेस नहीं है तो कंडीशन यहाँ ट्रू हो जाएगी। तो हमें क्या पास करना है, इसका नेक्स्ट एड्रेस जो कि क्या है, फू वन जीरो टू। ठीक है, फिर से कंडीशन हम चेक करेंगे क्या स्पेस है क्या नहीं है, तो नेक्स्ट एड्रेस यहाँ पे पास होगा क्या, फू वन जीरो थ्री। ओके, और अगेन यहाँ पे फिर से हम पास करेंगे तो अब आप देखें कि यहाँ पे क्या आ गया है, एक स्पेस आ चुका है।
क्या आ चुका है? स्पेस आ चुका है। तो स्पेस आने पर क्या हो जाएगी फ्रेंड्स, कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। जब कंडीशन फॉल्स होगा तो यहाँ पे स्टैक का कंसेप्ट अप्लाई हो रहा है, ऑब्वियस सी बात है, जहाँ रिकर्सिव कोड होगा वहाँ पे स्टैक का कंसेप्ट होगा। जो लास्ट जो वैल्यू इंसर्ट हुई है वो सबसे पहले बाहर होगी। तो पुट कैर ए 103 पे जो कैरेक्टर है वो है डी, इस पे है आपका सी और इस पे है बी और इस पे है ए। तो रिकर्सिवली कॉल होगा, लास्ट से प्रिंट होना स्टार्ट होगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, डी, सी, बी और ए। ये जो है, ये जो फर्स्ट हाफ है वो रिवर्स ऑर्डर में जो है ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसमें आंसर क्या होगा, डी। आंसर क्या होगा हमारा, डी, ठीक है। दिस इज द एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपको अभी बताया। Now friends consider the following C code. C code है आपके पास में और इसमें एक हमने जो है फन में, फन नाम का एक फंक्शन है जिसमें क्या पास किया हमने, फाइव पास किया है। एन की वैल्यू क्या हो गई फ्रेंड्स, यहाँ पर एन की वैल्यू हो चुकी है फाइव, एन की वैल्यू फाइव, एक्स की वैल्यू है वन, ठीक है, और एक के वेरिएबल है, ठीक है, जिसमें अभी कोई भी इनिशियलाइजेशन नहीं किया गया है। Now if n is equal to one then return x, जो भी x की वैल्यू है वो रिटर्न हो जाएगी, ओके। और यहाँ फिर से हमने एक लूप चलाया है friends, k is equal to one, k less than n और प्लस प्लस k, और x is equal to x plus one k into fun n minus k, ठीक है। तो ये हमने लूप चलाया है फ्रेंड्स, और जो भी x की वैल्यू जो रिटर्न होगी वो क्या करना है हमें, आउटपुट में क्या रिटर्न होगी हमें वो बताना है, क्लियर। तो इसका सीधा साधा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये बहुत रिकर्सिव कॉल हो गए और जितने रिकर्सिव कॉल होंगे उतने x की वैल्यू जो भी होगी हमें वहाँ पे बताना है, क्लियर। तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखते हैं, एन की वैल्यू तो वन है नहीं अभी, तो रिटर्न x होगा नहीं। So k is equal to one, k की वैल्यू वन है, one less than and equal to five, condition true हो गई। कंडीशन जब ट्रू हो गई तो स्टेटमेंट क्या है, x is equal to x plus. अब इनिशियली जो है यहाँ पर x की वैल्यू कितनी है फ्रेंड्स, वन है, तो वन प्लस फन ऑफ k की वैल्यू इनिशियली वन है into into fun n minus k, मतलब फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा यहाँ पे, फोर हो जाएगा, ठीक है। फिर से ये रिकर्सिवली कॉल होगा, ये भी रिकर्सिवली कॉल होगा, वन पास करेंगे हम, यहाँ पे क्या पास करेंगे, फोर पास करेंगे। तो हमें क्या करना है फ्रेंड्स कि fun one, fun two, fun three, fun four की वैल्यू तक हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। क्योंकि जैसे फन फोर पास करेंगे, फन हम फोर पास करेंगे तो के one two three four, fun one pass करेंगे तो वन लेस देन वन, ठीक है, कंडीशन जो है यहाँ पे ट्रू हो जाएगी, ओके। वैसे तो फन वन की वैल्यू क्या होगी, फन यहाँ पे रिटर्न वन ही होगा, क्योंकि जब n इक्वल टू वन है तो फन वन की वैल्यू क्या होगी, जो है वन ही होगी, ओके। उसके बाद में हम फन टू की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो जो है यहाँ पे टू तक चलेगा, तो वन, उसके बाद में फिर से टू, ओके, देन थ्री फोर। हमें यहाँ पे क्या करना है, फन वन से लगा के फन फोर तक की कैलकुलेशन करनी है। तो आप यहाँ पे देखें फ्रेंड्स कि फन वन ऑब्वियसली बात है क्या कैलकुलेशन होगी यहाँ पे, उसकी वैल्यू वन ही होगी। फन टू की बात करूँ तो फ्रेंड्स क्या होगा, कंडीशन आप देखें जो के की जो वैल्यू है वो एक बार ही चलेगी क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू नहीं है, ठीक है। तो फन टू की वैल्यू क्या होगी friends, one plus F one, ठीक है, इंटू एन माइनस के, ठीक है, एन माइनस के मतलब टू माइनस वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो ये फिर से हो जाएगा वन। वन वन की वैल्यू हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं, तो one plus one into one, तो वन इंटू वन वन ही होगा, वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू। तो फन टू जो है वो कितना आ गया फ्रेंड्स हमारे पास में, टू आ गया, ठीक है। इसी तरह से फ्रेंड्स हम किसके लिए कैलकुलेट करेंगे, फन थ्री के लिए कैलकुलेट करेंगे। अब फन थ्री जो है, फन थ्री जो है वो चलेगा कहाँ से कहाँ तक, एक्स की वैल्यू वन से एक्स की वैल्यू टू तक। अब ये वापस से एक्स का इनिशियलाइजेशन किस तरह से हो रहा है, क्यों, क्योंकि एक्स जो है वो क्या है, एक लोकल वेरिएबल है, स्टैटिक वेरिएबल नहीं है। ये एक स्टैटिक वेरिएबल नहीं है, एक लोकल वेरिएबल है। इस वजह से वापस क्या होगा, एक्स का इनिशियलाइजेशन होगा। वापस क्या होगा, एक्स का इनिशियलाइजेशन होगा। तो ये एक्स जो है वापस वन से और स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। लास्ट जो अपडेटेड वैल्यू है उससे स्टार्ट नहीं होगा, क्लियर। तो वैसे ही फ्रेंड्स हम यहाँ पे पहले तो let's say k is equal to one के लिए सॉल्व करते हैं और एन क्या हो जाएगा थ्री। तो इक्वेशन क्या होगी, वन प्लस, ठीक है, वन प्लस और एफ ऑफ, एफ ऑफ यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, एफ ऑफ के, ठीक है, एफ ऑफ के, तो के जो है वन है, तो uh, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन वन प्लस, ठीक है, n minus k, n minus k क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, वन ऑफ टू, और वन ऑफ टू की वैल्यू हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं, यहाँ पे एस्ट्रिक है, तो one plus one into two ये कितना हो जाएगा टू प्लस वन कितना थ्री, इसके लिए के की वैल्यू के लिए, इसके लिए के की वैल्यू के लिए, ठीक है। उसके बाद में k is equal to two के लिए सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लास्ट जो अपडेटेड जो वैल्यू है कितनी है, थ्री है, तो थ्री प्लस एक्स की वैल्यू थ्री प्लस, ओके, तो थ्री प्लस यहाँ पे हो जाएगा आपके एफ ऑफ के मतलब f of two asterisk n minus k, n minus k मतलब वन वन, तो ये हो जाएगा वन वन, ठीक है। तो फन की टू की वैल्यू जो है वो टू है, टू इंटू वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, टू प्लस वन कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, फाइव हो जाएगा। तो फन थ्री की वैल्यू कितनी आएगी फ्रेंड्स, यहाँ पर फाइव आएगी। तो ऐसे ही आपको फन फोर की और फन फाइव की भी वैल्यू कैलकुलेट करनी है। और जब आप फाइनली जब कैलकुलेट करेंगे, जैसे फन फोर जो है वन टू थ्री तक चलेगा, फन फाइव जो है वो वन टू थ्री फोर तक चलेगा, फाइनली जब आप कैलकुलेट करेंगे तो उसका आंसर आएगा फ्रेंड्स क्या, फिफ्टी वन, फिफ्टी वन आंसर आएगा, ठीक है। तो ये आपको रिकर्सिवली कॉल करते रहना है, ठीक है, कब तक, जब तक कि यहाँ पे हमारे पास फन फाइव तक की वैल्यू कैलकुलेट नहीं हो जाए।
क्लियर? ठीक है, तो ये लास्ट में जो इसका आंसर आएगा फ्रेंड्स वो कितना आएगा, 51 आएगा, आंसर सी। तो ये आप पूरा इसको करें, दो तीन स्टेप मैंने आपको बता दिया है और अब नेक्स्ट स्टेप तक आप लास्ट सॉल्व करें और आंसर क्या निकालें, 51 निकालें। गड़बड़ मत करें, जस्ट प्लस माइनस करना है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं फ्रेंड्स, जो कि एक स्टैक के कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत इजी क्वेश्चन है। आप देखें यहाँ पर एस टी के फन सी ये एक फंक्शन है जिसमें हमने कुछ दो आर्ग्यूमेंट पास किए हैं और एक स्टैटिक टाइप के वेरिएबल है साइज और एस टी के टॉप, ओके। और स्विच केस में जो भी अपकोड की जो वैल्यू है वो हमने यहाँ पे पास की है, if case is equal to minus one, case zero और डिफॉल्ट, ठीक है। ये तीन हमने यहाँ पे चॉइसेस दिए हैं, otherwise return minus one. Main में आप देख सकते हैं कि एक एरे है जो कि साइज कितनी है यहाँ पे ट्वेंटी है और बी जो एरे है फ्रेंड्स उसको हमने ए में क्या किया है, कॉपी किया है, ठीक है। तो इनिशियली एस टी के टॉप की वैल्यू हमने माइनस वन सेट करी है, उसके बाद में हमने एस टी के फन सी को कॉल किया और देखें आप दो आर्ग्यूमेंट पास किए हैं, एक तो यहाँ पे माइनस वन हो जाएगी अपकोड की वैल्यू और इनिशियली क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। तो एस टी के फन सी कॉल होगा यहाँ पर, ठीक है, साइज जीरो और एस टी के टॉप वापस से जीरो से इनिशियलाइज हो गया, ठीक है। यहाँ पर this is the local variable और एस टी के फन सी और यहाँ पर एस टी के जो टॉप है फ्रेंड्स वो मेन का लोकल वेरिएबल है। तो अपकोड की वैल्यू माइनस वन है, तो माइनस वन है तो यहाँ पर जो है माइनस वन ट्रांसफर हुआ, केस से केस मैच हो गया। जो भी वैल्यू है टेन जो वैल्यू है वो साइज को इनिशियलाइज कर दिया। तो स्टैक की जो साइज है फ्रेंड्स वो कितनी हो गई, टेन हो गई। यहाँ पे साइज कितनी हो गई, टेन हो गया, ठीक है। उसके बाद में आप देखें कि हमने जीरो और जीरो पास किया है एस टी के फन सी में, ठीक है। तो एस टी के फन सी में जब जीरो पास किया तो केस जीरो मैच होगा। यहाँ पर क्या पास किया है, फाइव और टेन। तो आप देख सकते हैं कि कंडीशन यहाँ पे हमने लगाई है कि एस टी के टॉप, जो भी टॉप की वैल्यू है less than the size, condition true है, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि जो भी वैल्यू है उसके टॉप में इंसर्ट कर देना है, ठीक है। टॉप में हम इंसर्ट कर देंगे, पहले हमने फाइव पास किया फिर टेन पास किया, तो ये टॉप में क्या आ गया, टेन आ गया, ठीक है। और उसके बाद में क्या किया है फ्रेंड्स कि जो आ, यहाँ पर एस टी के फन सी में वन और जीरो पास किया है, देन यहाँ पर भी एस टी के वन सी में वन और जीरो पास किया है, ठीक है, दो वन एंड जीरो, ठीक है, वन एंड जीरो। तो फाइनली जो है फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, केस जीरो और माइनस वन है, डिफ़ॉल्ट केस जो है हमारे सामने यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि केस वन तो कोई है नहीं यहाँ पर, तो डिफ़ॉल्ट केस एग्जीक्यूट होगा। तो एस टी के टॉप यहाँ पे एस टी के टॉप में कोई वैल्यू है तो रिटर्न क्या होगा, जो टॉप की वैल्यू है वो रिटर्न होगी। तो पहले टॉप की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पे टेन आएगा, उसके बाद में फाइव आएगा, ठीक है। तो फिर जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, नल आ जाएगा। तो यहाँ से क्या आया, टेन आया, यहाँ से क्या आया, फाइव आया। तो जो भी इनका सम है, टेन और फाइव का सम है कितना, फिफ्टीन, ये हमारा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा। So value printed by the above program is fifteen. C इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, सही हो जाएगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स ये थे क्वेश्चंस और इसका एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। इनिशियली टेन जो है, देन पुश फाइव, पुश टेन, और उसके बाद में दोनों वैल्यू पॉप अप होंगी और फाइनली जो सम है टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, ये आउटपुट में प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। So friends these are the questions that is covered in 2005, uh, 2015 GATE CS computer exam. Okay, thank you so much for watching this video.